Hello friends, welcome back my YouTube channel biology science. आज हम आप लोगों को वायरस अर्थात विषाणु के बारे में बताएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो अंत तक ध्यान से देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। पहले वायरस शब्द का अर्थ जान लेते हैं। वायरस का मतलब है पॉइजन अर्थात विष। पॉइजन का क्या अर्थ होता है? विष। यह हिंदी शब्द विषाणु को अलग अलग किया जाए यानी इसका संधि विच्छेद किया जाए तो विषाणु यानी विष के अणु, विषाणु विष के अणु। तो कुल मिलाकर के विषाणु विष के अणु होते हैं। अर्थात कहा जाए तो विषाणु या वायरस प्रोटीन और न्यूक्लिक अम्ल के बने अविकल्पी परजीवी होते हैं, अर्थात ऑब्लिगेट पैरासाइट होते हैं। ये केवल जीवित कोशिकाओं के अंदर ही गुणन करते हैं, मतलब जब तक ये जीवित जीव के शरीर को नहीं पाते हैं तब तक मृत की तरह ही रहते हैं, मरे हुए ही रहते हैं। इसीलिए इनको डिब्बों में बंद करके वर्षों तक वैसे ही रखा जा सकता है, लेकिन उसके बाद जैसे ही जीवित शरीर या जीवित कोशिका को पाते हैं, एक्टिव हो जाते हैं और अपना काम शुरू कर देते हैं। विषाणु या वायरस का अध्ययन विषाणु विज्ञान या virology के अंतर्गत किया जाता है। बहुत बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछा जाता है कि विषाणु का अध्ययन किस विज्ञान के अंतर्गत किया जाता है, इसीलिए ये बता दिया कि विषाणु का अध्ययन virology के अंतर्गत किया जाता है या विषाणु विज्ञान के अंतर्गत किया जाता है। चलिए अब बताते हैं आपको कि इस विषाणु या वायरस की खोज किसने की थी। तो वायरस अथवा विषाणु की खोज इवानोवस्की नामक वैज्ञानिक ने किया था। इन्होंने वायरस की खोज सन अठारह सौ बानबे ईस्वी में किया था। बता दें कि वैज्ञानिक इवानोवस्की तंबाकू के पौधे की पत्तियों में चितकबरा जो रोग होता है उसका अध्ययन कर रहे थे कि चितकबरा रोग क्यों होता है। मतलब ये खोज रहे थे कि पत्तियों में चितकबरा रोग क्यों लगता है। इन्होंने एक चितकबरी पत्ती के रस को निकाला और रस को निकाल करके एक अच्छी पत्ती पर रगड़ा, तो कुछ समय बाद देखा कि जो अच्छी पत्ती थी उस पर भी चितकबरा रोग लग गया है, वैसे ही रोग हो गया है। इस प्रकार इसी समय इन्होंने बताया कि ये वायरस की वजह से होता है, यानी वायरस की खोज इस प्रकार इन्होंने की थी। कहा जाए तो इन्होंने तंबाकू की पत्तियों पर पहली बार वायरस को देखा था। बीसवीं शताब्दी में वायरस से होने वाले रोगों का पता लगाया गया, वैज्ञानिकों ने पता लगाया, जैसे खुरपका, मुंहपका रोग पशुओं में, मनुष्य में पीत ज्वर रोग वायरस से होता है, येलो फीवर जिसको अंग्रेजी में कहा जाता है, पोलियो वायरस, गलसुआ, चेचक आदि ये जो रोग या घातक संक्रामक रोग हैं, ये मानव आबादी में महामारियों के रूप में फैलकर व्यापक तबाही करते हैं। ये वैज्ञानिकों ने सन बीसवीं शताब्दी में खोजा था। चलिए अब आपको कुछ वायरसों के चित्र दिखा देते हैं। तो ये तंबाकू की पत्ती का वायरस है, अर्थात टीएमबी या टोबैको मोज़ेक वायरस है। इसमें आरएनए न्यूक्लिक अम्ल और इसी को अनुवांशिक पदार्थ कहा जाता है, ये पाया जाता है। इस पूरे भाग को कैप्सिड कहते हैं। ये जो भाग आप देख रहे हैं ये कैप्सिड है और प्रोटीन का बना होता है।
और एक भाग को कैप्सोमियर कहा जाता है। इसमें से जो एक भाग है इसको कैप्सोमियर कहते हैं। और यह चित्र है बैक्टीरियोफेज वायरस का, जीवाणुओं का परजीवी वायरस होता है ये। ये इसके सिर में डीएनए अनुवांशिक पदार्थ होता है। जो इसका सिर आप देख रहे हैं इसमें डीएनए अनुवांशिक पदार्थ पाया जाता है। और ये वाला इन्फ्लुएंजा का वायरस है, इसकी संरचना में लिपिड्स का खोल होता है। और ये पोलियो का वायरस है जो चित्र आप देख रहे हैं, ये भी आरएनए अनुवांशिक पदार्थ इसमें भी यानी पाया जाता है। और ये जो चित्र आप लोग देख रहे हैं ये है एचआईवी वायरस का। एचआईवी का पूरा नाम आपको बता दें, ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस होता है। इस वायरस से एड्स हो जाता है। यदि एड्स के बारे में आप पूरी जानकारी चाहते हैं तो मेरे चैनल में फुल वीडियो अपलोडेड है, आप जा कर के देख सकते हैं। तो एड्स हो जाता है जो शरीर में प्रतिरक्षा तंत्र को कमज़ोर करता है, अर्थात एड्स क्या करता है, शरीर में हमारे प्रतिरक्षा तंत्र को कमज़ोर करता है, कम करता है। तो ये कुछ मैंने आपको संरचनाएं दिखाई वायरसों की और उनके बारे में थोड़ी-थोड़ी सी जानकारी आपको दी है। यदि डिटेल में जानकारी चाहते हैं तो मेरे चैनल में अलग-अलग वीडियो अपलोड हैं, आप डिटेल से जानकारी वहां से प्राप्त कर सकते हैं। चलिए अब वायरसों के द्वारा कौन-कौन से रोग हो जाते हैं, अर्थात वायरस जनित रोग या विषाणु जनित रोगों के नाम आपको बता देते हैं। तो जुकाम, जिसे सामान्य कोल्ड या कॉमन कोल्ड कहा जाता है, इन्फ्लुएंजा, पीत ज्वर, खसरा, चेचक, छोटी माता, पोलियो, हर्पीज, रेबीज, गलसुआ, मस्तिष्क शोथ, डेंगू, हेपेटाइटिस, एड्स, कैंसर आदि। ये जो रोग हैं ये सारे विषाणु जनित रोग होते हैं या वायरस से होने वाले रोग होते हैं। बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से वायरस जनित रोग कौन सा है या विषाणु जनित रोग कौन सा है, तो इसलिए बता दिया है, आप इनको देख लीजिए और समझ लीजिए कि विषाणुओं के द्वारा होने वाले ये रोग हैं। चलिए अब आपको बताते हैं कि वायरल रोगों का संक्रमण विधि क्या होती है, अर्थात वायरस से होने वाले रोग कैसे फैलते हैं आपको बता देते हैं। तो पहला है वायु के द्वारा, यानी बाई एयर कैसे फैलते हैं। तो कौन-कौन से रोग होते हैं, इन्फ्लुएंजा है, जुकाम है, खसरा है, चेचक है, छोटी माता आदि। ये जो रोग होते हैं ये वायु के द्वारा इनके वायरस फैलते हैं। जो इनके वायरस होते हैं ये वायु के द्वारा श्वसन मार्ग में पहुंच जाते हैं, प्रवेश कर जाते हैं और इन्फ्लुएंजा, जुकाम, खसरा, चेचक, छोटी माता आदि बीमारियां पैदा करते हैं। फिर दूसरा है संक्रमित भोजन तथा पेयजल के द्वारा, तो by infected food and water के द्वारा हेपेटाइटिस है, पोलियो है आदि रोग हो जाते हैं, यानी आदि रोगों के वायरस भोजन और पीने वाले जल के साथ हमारे शरीर में पहुंच जाते हैं और ये रोग पैदा करते हैं। फिर नेक्स्ट है मूत्र जनन मार्ग के द्वारा, तो एड्स है या एचआईवी वायरस लैंगिक क्रिया के समय मूत्र जनन मार्ग द्वारा पहुंचता है, यानी जब सहवास होता है या लैंगिक क्रिया होती है उस समय एचआईवी वायरस जो होता है पहुंच जाता है शरीर में मूत्र जनन के द्वारा और एड्स नामक बीमारी पैदा करता है। फिर अगला है संक्रमित इंजेक्शन की सुई द्वारा, यानी बाई इन्फेक्टेड इंजेक्शन नीडल्स के द्वारा, तो हेपेटाइटिस बी है और एचआईवी वायरस है, ये संक्रमित इंजेक्शन की सुई के द्वारा फैलते हैं, यानी इनके जो वायरस होते हैं ये जैसे किसी व्यक्ति को सुई लगा दी गई, उसको वायरस था वो, तो अब वही सुई उठा करके दूसरे व्यक्ति को लगाई जाती है तो उसको हेपेटाइटिस बी है, एच I V virus है, ये हो जाते हैं। इस प्रकार से फिर अगला है संक्रमित जानवरों को के काटने से, तो by the bite infected animals, यानी यदि कोई जानवर ऐसा है, संक्रमित कुत्ता है, उसके काटने से जैसे रेबीज़ रोग हो जाता है, इसका वायरस फैलता है, तो जैसे कुत्ते को रेबीज़ रोग है, उसने किसी को काटा तो क्या होगा कि उसको भी रेबीज़ हो जाएगा। तो संक्रमित कुत्ते के काटने से रेबीज़ वायरस, ऐसे ही मच्छर के काटने से डेंगू हो जाता है और पीत ज्वर के वायरस इसी प्रकार से फैलते हैं। तो संक्रमित जानवरों के काटने से इस प्रकार से फैलते हैं।
और फिर अगला है संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आने से, मतलब यदि कोई व्यक्ति में वायरल संक्रमण है, वायरस से पीड़ित है, कोई बीमारी है वायरल जनित, तो यदि उसके संपर्क में आप आते हैं, उसकी वस्तुओं को या किसी न किसी संपर्क में, किसी न किसी तरह से उसके संपर्क में आते हैं, तो आपको भी वो वायरल बीमारी हो जाएगी या वो वायरस आपके शरीर में भी आ जाएगा।
यानी इस प्रकार से वायरल रोग फैलते हैं। चलिए अब आपको बताते हैं ट्रीटमेंट ऑफ वायरल डिसीजेस कैसे होती हैं। तो टीका लगा करके, यानी बाई वैक्सीन्स के द्वारा होता है। तो टीका ए, वायरस जन्य रोगों से बचने के लिए क्या होता है कि वैज्ञानिकों ने अनेक प्रकार के टीके बनाए हैं, बहुत सारे टीके बनाए हैं। तो अलग-अलग रोगों के लिए अलग-अलग वैक्सीन्स या टीके बने हुए हैं जिनका विकास किया गया है। और टीका लगाने से मनुष्य की जो प्रतिरक्षा क्षमता होती है, जो इम्यूनिटी सिस्टम होता है, वो बढ़ जाता है, या कहा जाए तो रोग वाले वायरस की क्षमता क्षीण हो जाती है। जो रोग वाला वायरस होता है उसकी जो क्षमता होती है वो क्षीण हो जाती है, कम हो जाती है। इस प्रकार वायरस जन्य रोगों के प्रसार को रोका जाता है। तो टीके लगा करके कौन-कौन से जो टीके लगते हैं, वैक्सीन्स लगती हैं, कौन-कौन से जो वायरल जन्य रोग होते हैं दूर होते हैं, जैसे चेचक है, पोलियो है, खसरा है आदि के महामारी प्रकोप से बचने के लिए शिशुओं को उपयुक्त टीके नियमित रूप से लगाए जाते हैं। फिर दूसरे उपचार विधि है रसायन चिकित्सा, यानी केमोथेरेपी। तो केमोथेरेपी में के अंतर्गत बैक्टीरियल रोगों के उपचार के लिए उपयोग में लाए जाने वाले एंटीबायोटिक्स वायरस जनित रोगों के उपचार में प्रभावित हैं, यानी इनमें एंटीबायोटिक्स दी जाती हैं। तो प्रतिवायरस औषधियों की संख्या बहुत कम है, जैसे चेचक के लिए थायोसेमीकार्बेजोन है, इन्फ्लुएंजा के लिए राइबाविरिन है तथा हेपेटाइटिस बी के लिए फोस्कानेंट आदि एंटीवायरल औषधियाँ हैं। यानी रसायन चिकित्सा के द्वारा दवाओं को देकर के रोगों को दूर किया जाता है जो वायरल जन्य होते हैं। तो अगला पॉइंट है प्रतिरक्षा तंत्र। प्रतिरक्षा तंत्र का मतलब है इम्यून सिस्टम, यानी किसी भी वायरल डिसीज से लड़ने के लिए ये बहुत ज़रूरी पॉइंट है। तो पहले आपको बता देते हैं कि प्रतिरक्षा तंत्र क्या है। तो इम्यून सिस्टम किसी भी जीव के भीतर होने वाली उन जैविक प्रक्रियाओं का एक संग्रह है।
जो रोग जनकों को मारकर उस जीव की रोगों से रक्षा करती है। इस परिभाषा में रोग जनकों का मतलब है रोगों को पैदा करने वाले सूक्ष्म जीव, यानी विषाणु अथवा जीवाणु या कोई अन्य रोग पैदा करने वाले जीव। तो कुल मिलाकर के प्रतिरक्षा तंत्र या इम्यून सिस्टम का अर्थ हुआ रोगों से लड़ने की क्षमता, अर्थात रोगों से लड़ने की क्षमता को ही प्रतिरक्षा तंत्र कहा जाता है, अथवा हमारे शरीर की सुरक्षा सामग्री होती है प्रतिरक्षा तंत्र, इम्यून सिस्टम, या कहा जाए तो संक्रामक रोगों को दूर करने की शक्ति होती है प्रतिरक्षा। तो इसे ऐसे समझें जैसे कोई विषाणु अथवा वायरस हमारे शरीर के संपर्क में आया तो हमारे शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली उसको मार गिराती है और हमें रोगों से बचाती है, तो उसे ही प्रतिरक्षा तंत्र कहा जाता है। तो इस प्रकार से हमारे शरीर की जब प्रतिरक्षा तंत्र अच्छा होगा तो जो वायरल डिसीजेज़ हैं, जो अन्य जीवाणुओं के द्वारा, विषाणुओं के द्वारा जो रोग होते हैं, वो हमारे शरीर में नहीं होंगे। तो हमें अपने प्रतिरक्षा तंत्र को पहले मजबूत करना चाहिए। तो इस प्रकार से प्रतिरक्षा तंत्र मजबूत होगा तो हमें वायरल डिसीजेज़ या अन्य डिसीजेज़ जल्दी से नहीं होंगी। तो आशा है आप लोगों को वायरस के बारे में अच्छी तरह से जानकारी प्राप्त हुई होगी। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले अगले वीडियो की नोटिफिकेशन भी, उसकी जानकारी भी आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।